नमस्का दोस्तों स्वागत आपका आपके अपने इस वीडियो दे रहा हूं और अब से क्लास होगी ठीक है अभी देखो यहां पे थोड़ा सा भी ठीक नहीं है पता नहीं कैसा फिल हो रहा है अभी बात करें 21 करने वाले है देखो यह थोड़ा सा प्राब्लम चल लए अभी और फाइनसली थोड़ी सी सप्पोर्ट की जोगत है और आप लोग क्या कर सकते हो मैं आप बताना चाहूंगा यह पीडियाप जो हमारे स्टेटिक जीक हो तिरपन टॉपिंग का 200 पेज का या फिर मैत का 500 कॉश्चन का गेस पेपर हो या फिर साइंस का आप इन्हें बाई क इनसे पढ़ाई भी करो और इससे आपको फायदा होगा मुझे भी थोड़ा बहुत फायदा हो ठीक तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जागी है फिर अप्लिकेशन पर आपको अवेलेबल आपको भी बता होगा ठीक स्टेटिक की बात करें तीरपन टॉपिक दिया है आपके लिए पढ़ना जरूरी है लूसेंट और रुपमनी अगर जो भी पढ़ा रहा ठीक चलिए शुरू कथर टेलीग्राम गुरूप आप सब जरूरूर जोइन कर लेना पीडियाफ क्योंकि जो भी क्लासे चलते हैं पीडियाफ आपको यह टेलीग्राम गुरूप में म अगर जो परमालो की बात करें जो इलक्टरॉन होते हैं वो नाभिक के बाहर चारूर चक्कर लगाते हैं और अंदर की बात करें नाभिक में क्या होते हैं नाभिक में आपके प्रोटॉन और न्यूटरॉन होते हैं क्या होते हैं प्रोटॉन और न्यूटरॉन क्या होते हैं निवन में आस्थाइकर कॉन सा है तो ऑपसन है प्रोटॉन इलक्रॉन इलक्रोन निवतरोन और पक्रोटॉन औरल्फा का रही है तो इसका आंशार क्या होगा या water क्यों से तो इसमें जो हम प्र consumo प्र éénद प्रीजेघ्र है और नमबर C राइट अंसर होगा, चलिए question number 4 की बात करें, 4 क्या है, 4 है, जिस तत्व के परमाणु में 2 proton, 2 neutron और 2 electron हो, उस तत्व का द्रभिमान संख्या क्या होगा, देको 2 proton, 2 neutron और 2 electron होगे, तो वहाँ पे क्या होगा, आपका द्रभिमान संख्या 4 होगा, option number इसका D राइट अं किता हो, तो नाभिक का आखार, जब भी पूछे, 10 to the power, मीटल में पूछे तो 10 to the power, माइनस 15 मीटर होगा, option number इसका D राइट अंसर होगा, नाभिक का आखार, question number 6 बात करें, positron की खोज की बात करें, किसने की दिवाई, positron की खोज की खोज की अंडर्सन ने, option number D राइट अं की संख्या तो hydrogen परमाडू के nucleus में protonों की संख्या की बात करें कितनी होती वाई कितनी होती है एक होती है एक यह निकि option number B right answer हो जाएगा question number 8 की बात करें तो 8 क्या है आठ है आपका electron की कोज किस ने की थी electron की कोज तो electron की कोज मैंने बता था जी जी थॉंसन ने की थी option number इसका यह right answer रहा ठीक आए जी जी तॉंसन ने ठीक next बात करें question नमर रदर फोर्ड ने किसकी खोज की थी रदर फोर्ड की बात करें proton की खोज की थी गलीलियो ने किसकी खोज की थी गलीलियो ने या आप comment करके जीमस वार्ट ने किसकी खोज की थी comment करके बता यगा थामसन मैंने बताई दिया ठीक या दोनो टॉपिक से बाहर इसलिए आप बता रदा दे किसकी खोज के थी गलीलियो किसे तत्व की परमालो संख्या कितनी होती है किसे तत्व की परमालो संख्या की बात करें वह कितनी होती है वह नाभिक में प्रोटॉन की संख्या के बराबर होती है तो परमालो संख्या कितनी होती है नाभिक में प्रोटॉन की संख्या जो होती है वही आपका परमालो संख्य पर्माणु में प्रोटान कहा रहते हैं, यह 对 पर दो जोटान काली होता है? तो एलक्ट्रान पे एक रड़ा वेस होता क्या एक यूनिट रड़ा वेस प्रोटानों की संख्या होती है वो समान होती Q13 के बात क्या समस्थानिक या आईसोटोप होते है किसी एक ही तत्व के पर्माणु जिनका समस्थानिक का आपका आपसे डेफिनेशन पूछ रहा ठीक है तो किसी एक ही तत्व के पर्माणु जिनका पर्माणु भार भिन भिन परन्तु पर्माणु क्रमांक समान हो उसे हम समस्थानिक बोलते हैं क्या भिन्न हो पर्माणु भा बात कर लेते हैं, चौदर, किसी पर्माडू नाभिक का आईसोटोप वह नाभिक है, जिसमें क्या होता है, प्रोट्रोनों की संख्या नहीं होती है, ठीक है, प्रोट्रोनों की संख्या वही होती है, परंतु नूट्रोनों की संख्या वही होती है, जिसमें प्रोट्रोनों की इलक्टानों की संक्या समान उसको क्या बोलते हैं उसको हम बोलते हैं आपका संभारिक, क्या बोलते हैं संभारिक, ठीक, option number B, right answer होगा, question number बात के लिए next हमारा, next है आपका ऐसे पर्माड जिनके पर्माड कर्मांक समान प्रन्तु द्रविमान संक्या भिन भिन तूक्या कहलाती हैं तो यह आपके कहलाते हैं समस्थानिक, यह अपसा नंबर इसका B, right answer का समस्थानिक, ठीक, किसी तत्यों का सरवाधिक समस्थानिक होते हैं, किस तत्यों का सरव प्रोतरोनेों के संक्याओ समान पर्पोनलों के संख्या बिन बिन्नओ क्या क्याती है, तो ब्रड़ेश बात करें questions क्之前 19 एक भारि नाभिक के 2 हलके नाभिकों में तूटने की प्रक्रिय वो बोलते हम नाविकी विखंडन नाविकी विखंडन्य 겠지만 सिद्धान्पर करें। Question 21 की बात करें hydrogen pump की सिधन्परbank हाथा लिए सबसे पहला नाविची रियक्टर किस ने बनाया था आपका किस ने बनाय था वैं सबसे पहला नाविची रेक्टर क्या अंसर हो जाएगा इसका सबसे पहला नाव की रेक्टर बनाया था इसका अंसर क्या होगा बतानों कमेंट करके चलो इसका अंसर क्या होगा अंसर क्या होद क्या आज़तानों कि बात करें ये नाव की मिखन्डन यहाँ यहाँ पे बात करें उपयुक्त सभी उपयुक्त की स्का रेक्ट सर्व बात करें सरो प्राचीन सेल समूग की आयू किस से आकी जाती है सरो प्राचीन सेल समूग की जो आयू होती है वो किस से नापी जाती है तो ध्यान लखेगा के ए आर विदिसे और सा नंबर ए इसका राइट आंसर होगा के ए आर विदिसे कॉशन नंबर 25 की बात करें रिडियू सक्रिय पदार्त उर्थ सर्जित करता है कौन रिडियू सक्रिय पदार्त उर्थ सर्जित करता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा आपका बीटा कड़ बीटा की डिले जो होती है वो रिडियो सक्रिय पदात उत्सरजित करती है नेक्स बात करें कुश्चन नमबर आपका 27 है निम्रिकित में से किसमे रडात्मक आवेस नहीं होती है किसमे रडात्मक आवेस होती है ठीक इसका अंसर क्या होगा किसमे रडात्मक आवेस होती है इसका अंसर क्या वगा तो यहां पर ध्यान रखेगा यह बीटा कड़ है और बीटा कडिए इसका right answer होगा ऑप्सान लूंबर C कोश्चन लूंबर 28 की बात करें नाभएकी रियक्टर और पर्मालूबम्मे अंतर क्या होती है तो ध्यान रहे helium गिए गणर स्रिंख लिए अबग्रिया पर नियनतित होती है ठीक यही आपका अंतर है option number B right answer होगा question number 39 की बात करें नाविकी रियक्टर के निर्माण में निर्माण में निर्मिकित में से कौन सही का निवार है तो क्या निवार है जर्कोनियम option number इसका C right answer होगा question number 30 की बात करें alpha कड़ के दो इकाई धनावेस होते हैं इनका द्रविमान लगभग किसके बराबर होता है अलफा कड़ के दो इकाई धनावेस होते हैं इनके द्रविमान की बात करें किसके बराबर होता है तो इनका जो द्रविमान होता है helium के एक परमाणू के बराबर होते हैं आगे चले option number इसका B right answer होगा नेक्स बात करें Q31 कोबाल 60 आमतोर पर विक्रण जिकतसा में प्रयोग होता है क्योंकि यह उत्सरजित करता है क्या उत्सरजित करता है कोबाल 60 यह उत्सरजित करता है गामा रेज गामा के लिए यानि कि option number C right answer होगा 32 की बात करें नावेकी रियक्टर में नेक्रां नेक्राइनदरक की रूपे नेक्राइट की रूप में प्रयोग किया है तो नावेकी रियक्टर में नेक्राइन्चर के रूप में प्रयोग की जातAK इसका कैड़मीयम का option number इसका √icateमियम या बॉरान का Lynch करें और दो सिभुट्सकी बात करें उसका प्रयोग नाविकी विखंडन के प्रेशल्यण appel रइन सरोगे होगा 것은 34 कि कि इकाई का नाम है क्यों तो कियोन कि बात करें यह यह रेड्यू धर्मिता की काई है राइट आंसर रोतिय उत्पन होती है किसके द्वारा तो रावकी रेक्टरों में उत्पन होती है निर्यंत्री त्विखंडन द्वारा निर्यंत्री त्विखंडन द्वारा यानि कि आपसा नमबर सी 36 की बात करें नावके सल्लेयन को ताप नावकी अवक्रिया भी क्यों कहते हैं तो इसका अंसर क्या हो जाएगा क्योंकि सल्लेयन में काफी उस्मा पैदा होती है क्योंकि सल्लेयन में काफी उस्मा पैदा होती है लिए नावी की तीजिवासमों की आयू ग्याद करने के लिए की जाती नेक्स बात करें पर माङनो रियेक्टर क्या है तो पर माणो रियेक्टर की बात करें एक प्रकार की वह भणती यह, और इंजट पर H. करें दो कथन कथन एक और कारण और ठीक कथन एक करण और अर्नेस्ट रदर फोड ने रहाल साइटी के समझ कहा था कि मनस्यों को नाविकी सक्ति कभी उपलब्द नहीं होगी ठीक है यहां पर यह सही है ठीक करण की बाद करें उसे हविस्वास था कि हैंस्टीन का नियम फेलो हो जाएगा और मात्रा उर्जा में परिवर्तित नहीं होगी ठीक है तो इसमें आपका A और A दोनों सकत्ते हैं और इसका Option नमबर एं राइट आन्सर हो जाएगा ठीक है राइट आन्सर हो जाएगा चलिए यह थे टूटल 40 कोशन यह 40 कोशन थे इसी प्रकार से आपके एक, दो, तीन, यानि कि तीन क्लास और बचे हैं इसके बार ठीक है गिन के 3 क्लास बचे है वो भी कल परसों में खतम हो जाएगा और आपका उसके बाद हम आपका स्लूसेंट में बायोलोजी और रुकमनी में आपका फीजिक्स स्टार्ट करेंगे ठीक चलिए क्लास को लाइक करिए अपसो थोड़ा सपोर्ट करिए और पीड़े बुड़े बाई करिए और क्या चाहिए मुझे चलिए मिलते नक्षिड़ों में जेहन दोस्तों